राइट, सो स्टार्ट करते हैं सीधा न्यूज के साथ। Ajaz Khan का रिसेंटली एक इंटरव्यू आया है जहां पे उन्होंने फिर से इस चीज के बारे में बात करी है एंड वहां पे उन्होंने फिर से क्लेम करा है कि यहाँ पे जो Elvish Yadav है एंड Rajat Dalal है, इन दोनों ने इनसे सॉरी बोला है एंड ये भी बताया कि Elvish Yadav ने उन्हें वॉइस नोट भेजा था, लेकिन यहाँ पे Ajaz Khan को किसी की माफी पब्लिकली दिखाना पसंद नहीं है, इसलिए वो ये वॉइस नोट कभी पब्लिकली दिखाएंगे नहीं। और वो ये भी बोलते हैं कि भाई ये यूट्यूबर सोचते हैं कि एक मोबाइल छोटा सा लेके खुद को रिकॉर्ड करके ये बहुत बड़ा काम कर रहे हैं, बट इनको नहीं पता कि यहाँ पे बॉलीवुड में कितने लोगों ने हार्डवर्क करा है, जैसे कि रणबीर कपूर, ऋतिक रोशन वगैरह। और अगर तुम इतने बड़े क्रिएटर हो तो भाई तुम्हें पेप्सी कभी स्पॉन्सर क्यों नहीं करता? तुम क्यों अभी तक वही स्पॉन्सर कर रहे हो कि भाई आ जाओ इस रेस्टोरेंट में आ जाओ, ये वाला अंडरवियर पहन लो, ऐसे प्रमोशन ही क्यों करते हो तुम लोग? और क्या बोलते हो उसका एक छोटा सा पार्ट आप लोग देख सकते
और दूसरा वो Elvish Yadav, अबे किया क्या है तूने? Elvish Yadav मेरे सामने आएगा ना, मैं बोल रहा हूँ माफी तो वो मांग चुके।
वेल, ये पूरी वीडियो जो है वो 21 मिनट के आसपास है। अगर आपको ये पूरी वीडियो देखनी है तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। एंड इसके बाद यहाँ पे Ajaz Khan अपने इंस्टाग्राम पे एक लास्ट रिप्लाई देते हैं इन सारी चीजों के बारे में, जहाँ पे वो कुछ ये बोलते हैं।
बाकी मेरे को इन लोग को फेमस नहीं करना है और ना इन लोग के साथ कोई रिश्ता रखने का अपने को, वो पब्लिकली नहीं, अकेले में उनको दिखा देंगे कौन किसका बाप है क्या है। बाकी इन लोग को लेंगे और दिखाएंगे। लव you यारो। वो तो औरतें, बच्चे, बूढ़े सब पसंद करते हैं ना, फैमिली पसंद करती है। और मैं वो फैमिलियों से, वो औरतों से, वो बच्चों से, वो बूढ़ों से माफी मांगना चाहता हूँ, मेरे बुजुर्गों से। मैं माफ कर दो मुझे, मैं माफी चाहता हूँ। लेकिन ये कुत्तों को समझाने का तरीका वही था, सॉरी मुझे माफ कर देना।
और Purav Jha ने अपने रिसेंट पॉडकास्ट में अपने यूट्यूब मनी के बारे में बताया, जहां पे वो बोलते हैं कि भाई वो हर वीडियो में अपने कुछ पैसे गंवाते हैं। जैसे कि एक वीडियो पे अगर 4-5 मिलियन व्यूज आ जाते हैं तो भाई उस वीडियो से यहाँ पे 4-5 लाख रुपए मिल जाते हैं। बट स्टिल ये सब कुछ इतनी लो क्वालिटी वीडियोस बनाने के बाद भी उनके इतने पैसे खर्च हो जाते हैं एंड रिकवर बहुत कम हो पाता है और खर्चे ज्यादा होते हैं। बट वो अभी भी फुल ट्राई कर रहे हैं, बट इन फ्यूचर जब वो ग्रो हो जाएंगे तब वो शायद प्रॉफिट कमा पाए अपनी वीडियो से। और Dhruv Rathee के ऊपर यहाँ पे केस हो गया एंड ये केस इसलिए हुआ है क्योंकि यहाँ पे सेवन्थ जुलाई 2024 को Dhruv Rathee ने अपने चैनल के ऊपर एक वीडियो अपलोड करी थी जिसका टाइटल था my reply to Godi YouTubers Elvish Yadav Dhruv Rathee. And इस वीडियो के अंदर उन्होंने यहाँ पे बीजेपी के स्पोक्स पर्सन जो थे उनको ट्रोल कर दिया था।
प्रधानमंत्री फॉलो कर रहे थे। इतना ही नहीं, प्रधानमंत्री मोदी ने तो अंकित जैन, सुरेश नखुआ, तेजिंदर बग्गा जैसे कुछ
एंड उनका एक्स अकाउंट जो है वो आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। एंड इनके बारे में बात करते हैं, Dhruv Rathee ने बोल दिया था कि भाई ये वायलेंट और थे, तो इसी चीज के ऊपर यहाँ पे बीजेपी के स्पोक्स पर्सन है उन्होंने Dhruv Rathee के ऊपर केस कर दिया है और ये केस बेसिकली डिफॉर्मेशन का है। एंड इसी चीज को लेके यहाँ पे पीपोई भी रिएक्ट करते हैं, जहाँ पे वो ये बोलते हैं कि जो दिल्ली की कोर्ट है उसे Dhruv Rathee को बोला है कि भाई वो यहाँ पे कोर्ट में आए, क्योंकि यहाँ पे बीजेपी के स्पोक्स पर्सन ने उनके अगेंस्ट केस कर दिया है। एंड इस चीज के ऊपर KRK भी रिएक्ट करते हैं कि भाई उनको समझ नहीं आ रहा कि इस केस का पॉइंट क्या है, क्योंकि Dhruv Rathee तो यहाँ पे जर्मनी में रहते हैं, तो भाई उन्हें क्या ही फर्क पड़ता है आपके केस करने से। कोई पागल ही होगा जो कि अपने पैसा और टाइम इस चीज के अंदर वेस्ट करेगा। एंड इसके बाद यहाँ पे ये जो बीजेपी के स्पोक्स पर्सन है उनका एक पोस्ट था जहां पे उन्होंने इस फोटो के ऊपर रिएक्ट करते हुए।
लिखा हुआ था। एंड Dhruv Rathee इस चीज के ऊपर रिप्लाई करते हुए कुछ ये बोलते हैं कि डिलीट मत करना अंकल, ये सब कोर्ट को भी दिखाना है। और फिर वो अपने केस के ऊपर रिएक्ट करते हुए ये बोलते हैं कि एक बीजेपी के अंकल ने मेरे ऊपर 20 लाख का कोर्ट केस कर दिया है क्योंकि मैंने उसको अब्यूज बोल दिया था। क्यों तुम्हें इतनी बेइज्जती कराने का शौक है? अब इन अंकल की पूरी अब्यूज हिस्ट्री दोबारा पब्लिक होगी। Elvish Yadav ने रिप्लाई दिया अदनान को, क्योंकि अभी एक रिसेंट इंटरव्यू आया था अदनान का जहां पे वो Elvish Yadav को क्रिमिनल बोल देते हैं और ये बोल देते हैं कि भाई उसका पर ईडी का केस वगैरह चल रहा है। तो इसी के बारे में रिएक्ट करते हैं Elvish Yadav अपने रिसेंट व्लॉग में, जहाँ पे वो अदनान को बोलते हैं कि भाई थोड़ा देख के बोल लिया करो, क्योंकि अगर आप सामने आओगे ना तो इतना सब कुछ बोल नहीं पाओगे। और क्या बोलते हैं आप लोग सुन सकते हैं।
हाँ मेंटली प्रॉब्लम है, बहुत हटेला हूँ मैं। वो सेम शो में सेम सीजन में होता तो पता चलता था उसको भी।
कबूल तो करा इनने कम से कम।
ये तो सच बोल रहा है, पर हाँ मैं फालतू के मेरे को ईडी की रेट तो नहीं पड़ रही है, ना ही मेरे को केस वेस में ऐसे कुछ चीज़ों में इन्वॉल्व हूँ, ना ही मैं कोई गमला।
ये सैवेज है, ये तो न्यूज़ है। ऐसे देख, ऐसे देख के तुझे बात करवाऊंगा पहले तो ना, मैं पहले, पहले मैं बैठूंगा फिर मैं बराबर आऊंगा तेरे, उसके बाद करेंगे आगे की बातचीत। तो भाई जितने ही मुंह खुल रहे हैं ना, मुंह बंद कर ले दोस्त, आमने सामने ना निकलेगी इतनी जुबान दराजी। Bigg Boss में भी देख लिया था कितना डींग है तू, ये धक्के धुक्के मार के मारे मार के दिखा दिया, धक्का तो ऐसे ही करके दिखा दिया, उससे पता लग जाएगी।
और Bigg Boss यहाँ पे कल बहुत बड़ा एक्सपोज हो गया, क्योंकि यहाँ पे जो विशाल पांडे है वो अभी तक Bigg Boss के घर के अंदर है, लेकिन कल यहाँ पे Bigg Boss अपने इंस्टाग्राम और ट्विटर के ऊपर ये पोस्ट डाल देता है जहाँ पे वो ये बोलता है कि विशाल पांडे Bigg Boss के घर से बाहर हो चुके हैं। इसके बाद लोग ये सोचते हैं कि भाई विशाल पांडे तो अभी भी घर के अंदर है, लेकिन ये पोस्ट क्यों आ गई अभी से। और जब लोग कमेंट सेक्शन में इस चीज को क्रिटिसाइज कर रहे थे तो यहाँ पे पांच दस मिनट बाद Bigg Boss इस पोस्ट को डिलीट कर देते हैं। और फिर लोग यहाँ पे काफी ज्यादा क्रिटिसाइज करते हैं, इवन पीपल भी क्रिटिसाइज करते हैं कि भाई ये तो बहुत बड़ा एक्सपोज हो गया Bigg Boss के अगेंस्ट, एंड अगर नहीं हुआ तो मे बी ये कोई एरर हो सकता है। एंड काफी और सारे क्रिएटर्स जो है वो यहाँ पे Bigg Boss को एक्सपोज करते हैं कि भाई ये तो स्क्रिप्टेड शो हुआ, एंड Bigg Boss हमेशा की तरह बाद में ये ना बोलते कि भाई ये फोटो जो थी वो एआई वगैरह के थ्रू बनाई गई थी। इसे लोगों ने यहाँ पे स्क्रीन रिकॉर्डिंग भी कर रखी है इस चीज की, जहाँ पे साफ साफ दिख रहा है कि Bigg Boss ने ये पोस्ट करा था। आपका क्या ओपिनियन है इसके बारे में नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। अभी यूट्यूब फैन फेस्ट आने वाला है जहाँ पे बहुत सारे क्रिएटर्स आने वाले हैं। एंड रिसेंटली जो GamerFleet है वो अपनी लाइव स्ट्रीम कर रहे थे, वहां पे उनसे किसी ने ये पूछा कि भाई आप क्यों नहीं जा रहे यूट्यूब फैन फेस्ट के अंदर, जहाँ पे वो ये बोलते हैं कि भाई यूट्यूब को ना उनसे कोई प्रॉब्लम है। और क्या बोलते हैं आप लोग सुन सकते हैं।
पता नहीं यार क्या दिक्कत है यार, मेरे को नहीं पता भाई, ऑनेस्टली बता रहा हूँ। मेरे को कभी कभार फील होता है भाई कि यूट्यूब में जो बंदे हैं उनको मेरे से कुछ तो दिक्कत है भाई। मेरे को ऑनेस्टली फील हो जाता है कभी कभी यार। मैं क्या बोलूँ यार भाई, अभी छोड़ो यार। लास्ट टाइम भी वैसे ही था यार, जो बंदे भाई जिनको जानते नहीं है वो लोग आ रखे थे फैन फेस्ट में, बट जिनको लोग देखना चाहते हैं वो नहीं जा रहे हैं फैन फेस्ट में। क्या बोलूँ यार, मन तो भाई मेरा भी है फॉर श्योर, क्यों नहीं है यार फैन फेस्ट में जाने का मन, किसका नहीं होगा। किसी यूट्यूब, कौन यूट्यूबर होगा जो बोलेगा कि मेरे को नहीं जाना, एक बार तो जाना है राइट।
एक्सपीरियंस तो करके आना है राइट। मतलब वही है, सौ बात की एक बात भाई, मज़ा तो आता है मेरे को भी भाई, क्यों नहीं जाना चाहता। कौन है बंदा जो यूट्यूबर होगा और बोलेगा मेरे को यूट्यूब फैन फेस्ट में नहीं जाना, बट ठीक है भाई अब क्या बोलूँ यार।
तो कल यहाँ पे एक एयरप्लेन नेपाल से टेक ऑफ कराता है एंड टेक ऑफ करने के कुछ देर बाद ही भाई वो नीचे जमीन पे आके गिरता है एंड इसकी वीडियो कल हर जगह वायरल हो रखी थी। एंड इस प्लेन के अंदर यहाँ पे 19 लोग थे एंड इस 19 लोगों में से सिर्फ यहाँ पे जो पायलट था वही सर्वाइव कर पाया और वही जिंदा बचा है यहाँ पे। अब ये एक्चुअल में क्यों हुआ है, इसके पीछे का रीजन क्या है वो तो अभी तक पता नहीं चला है। आपका क्या ओपिनियन है इसके बारे में नीचे कमेंट्स में जरूर बताना। MrBeast भी यहाँ पे बहुत ज्यादा एक्सपोज हो चुके हैं क्योंकि उनकी पुरानी कुछ क्लिप्स जो है वो यहाँ पे फिर से वायरल हो रही है। जैसे कि एक क्लिप के अंदर वो ये बोले थे कि अगर कोई मुझे चार सौ डॉलर देगा तो भाई मैं एन वर्ड बोल दूंगा। एंड एक पॉडकास्ट यहाँ पे MrBeast का वायरल हो रहा है जहाँ पे वो एक चौदह साल की लड़की के बारे में बात कर रहे थे एंड काफी गंदी गंदी चीजें बोल रहे थे उनके बारे में। एंड ये पॉडकास्ट करते टाइम MrBeast उन्नीस साल के थे। एंड क्रिस टाइसन का सीन क्या था वो तो मैं आपको कल की वीडियो के अंदर बता चुका हूँ, आप वो वाली वीडियो जाके देख सकते हैं पूरा मैटर समझने के लिए। ना इन सारी चीजों के बाद MrBeast कुछ ये बोलते हैं अपने एक्स अकाउंट के ऊपर, जहाँ पे वो ये बोलते हैं कि भाई उन्होंने पिछले कुछ दिनों से ये देखा है कि भाई यहाँ पे बहुत सारे सीरियस एलिगेशंस लगे हैं क्रिस टाइसन के ऊपर और मुझे खुद बहुत ज्यादा बुरा लग रहा है और ये बिल्कुल भी एक्सेप्टेबल नहीं है। और जब ये सारी चीजें हो रही थी तो भाई मैंने फुल कोशिश करी है कि यहाँ पे कोई इंडिपेंडेंट इन्वेस्टिगेशन कर पाए इस चीज के ऊपर। और जैसे मुझे इन सारी चीजों के बारे में पता चला है मैंने क्रिस टाइसन को अपनी कंपनी से बाहर निकाल दिया है और मेरा कोई भी एसोसिएशन नहीं है उसके साथ और मैं बिल्कुल भी सपोर्ट नहीं करता उसके एक्शन को। और अभी जो इंडिपेंडेंट इन्वेस्टिगेशन चल रही है उसका जो भी फ्यूचर में रिजल्ट आएगा उसके अकॉर्डिंग मैं यहाँ पे एक्शन लूंगा। तो आपकी क्या ओपिनियन है इसके बारे में नीचे कमेंट्स में जरूर बताना। और ये पूरा सीरियस ड्रामा कहाँ से स्टार्ट हुआ था वो आप इस वीडियो के ऊपर क्लिक करके देख सकते हैं और नोटिफिकेशन बेल भी टर्न ऑन कर लेना।